आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ICICI prudential Bharat 22 FOF direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये जो ICICI prudential Bharat 22 FOF direct growth है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं, इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा और इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है। तो सबसे पहले पिछले इसके एक साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं। तो एक साल का जो रिटर्न है वो सैंतालीस पॉइंट एक तीन परसेंट का रिटर्न है एक साल के अंदर। तीन साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो रिटर्न है वो उनचालीस पॉइंट नौ दो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो रिटर्न है वो बीस पॉइंट एक दो परसेंट का रिटर्न है। और एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है अट्ठारह पॉइंट चार जीरो का एनुअल रिटर्न है। अब हम लोग एनएवी देखते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है पच्चीस रुपया नौ पैसा। रेटिंग की बात कर लेते हैं तो ये five star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप वन थाउजेंड लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज़ है वो है तीन सौ इक्कीस करोड़ का। अब हम लोग रिटर्न कैलकुलेटर पर फोकस करते हैं। रिटर्न कैलकुलेटर में देखेंगे कि यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ एसआईपी कर रहे हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो पहले बात कर लेते हैं एक साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा साठ हज़ार रुपया, आपको मिलेगा सतहत्तर हज़ार एक सौ छियानवे रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलेगा तीन लाख नौ हज़ार पाँच सौ तिरसठ रुपया। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होगा वो जमा होगा तीन लाख रुपया, आपको मिलेगा छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपया। होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो केवल एक ही स्टॉक लिस्टेड है जो कि Bharat 22 ETF growth। हम लोग इसकी रिटर्न और रैंकिंग की बात कर लेते हैं तो एक साल में जो फंड रिटर्न है वो सैंतालीस पॉइंट एक का है, तीन साल में उनचालीस पॉइंट एक का है, पाँच साल में बीस पॉइंट एक का और एनुअल देखा जाए तो अठारह पॉइंट तीन का है। कैटेगरी एवरेज में देखते हैं तो एक साल में जो रिटर्न होता है सोलह पॉइंट आठ का, तीन साल में सत्रह पॉइंट पाँच का और पाँच साल में पंद्रह पॉइंट एक का। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें तो एक साल में पहले नंबर पे है, तीन साल में भी पहले नंबर पे और पाँच साल में दूसरे नंबर पे ये रैंक करता है। अब हम लोग इसकी सिमिलर फंड्स, इसी के आसपास यदि सिमिलर फंड्स की बात करें तो इसके आसपास जो सिमिलर फंड है वो है Franklin India dynamic asset allocation fund of fund direct growth.
ICICI prudential assist accelerator fund direct growth, ICICI prudential income optimiser fund direct growth, Axis gold direct plan growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम लोग इसकी एक्सपेंसिव रेशियो, एग्जिट लोड और टैक्स की बात कर लेते हैं। इसका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वो है zero point zero point zero zero eight percent का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं तो एग्जिट लोड नील है और स्टम्प ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ कंप्लीट डिस्कस किया ICICI prudential Bharat 22 FOF direct growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।